China और pakistan के बीच में एक बार फिर से हो गया है विवाद। विवाद कौन सा? विवाद अब की बार टैंकों के लेके है। यह टी एटी फाइव टैंक जिसको pakistan बोलता है अल खालिद टैंक।
कि जी pakistan में एक तालिबानी सोच मौजूद है, एक तालिबानी मेंटालिटी pakistan में बहुत हद तक है और Shahid Afridi उसका चलता फिरता नमूना है। वैसे तो है वो नमूना।
आपने सबसे पहले घबराना नहीं है।
दोस्तों, china pakistan के गले की वो हड्डी बन चुका है जिसे pakistan ना निगल सकता है और ना ही फेंक सकता है, और चीन इसका बराबर फायदा भी उठा रहा है। हाल ही में चीन ने कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से इमरान खान की सरकार और पाक आर्मी की रातों की नींद उड़ गई है, जो कि आपको इस video में देखने पर मालूम हो जाएगा। वहीं दोस्तों, हाल ही में Pakistani cricketer Shahid Afridi ने तालिबान को लेकर एक बयान दिया है और इस बयान में Shahid Afridi ने तालिबान को खुश करने के लिए जमकर तालिबान के कसीदे पढ़े हैं। Shahid Afridi के इस बयान पर pakistan news reporter आरजू काजमी ने क्या कहा है ये भी आपको इस video में देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं Main Video, और video पसंद आए तो channel को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल जाए। और मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, राम राम।
नमस्कार। china और pakistan के बीच में एक बार फिर से हो गया है विवाद। विवाद कौन सा? विवाद अब की बार टैंकों के लेके है। यह टी एटी फाइव टैंक जिसको pakistan बोलता है अल खालिद टैंक। ये अल खालिद टैंक china ने pakistan को सप्लाई किए थे। करीब 220 टैंक्स का वो ऑर्डर था, 2012 में ये ऑर्डर दिया गया था और उसके बाद से china ने अब तक इनको 110 टैंक दे भी दिए हैं। लेकिन उन टैंक के रेडिएटर में एक आया प्रॉब्लम। वो टैंक का रेडिएटर pakistan के हिसाब से प्रॉब्लम कर रहा है, जिसकी वजह से टैंक्स चल नहीं रहे हैं। टैंक्स अपनी जगह से हिलते नहीं हैं। कई बार टैंक थोड़ी दूर जा करके रुक जाता है और प्रॉब्लम आ रही है, लॉन्ग ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज़ में प्रॉब्लम आ रही है उसकी। लेकिन china की वो कंपनी जो कि टैंक बनाती है, उसने इनको नए रेडिएटर सप्लाई करने से मना कर दिया। वैसे तो इनकी दोस्ती बहुत अच्छी है, वो समुद्र से गहरी दोस्ती और आसमान से ऊंची दोस्ती, वो दोस्ती के बीच में ये टैंक का रेडिएटर आता दिख रहा है। china की कंपनी है china North Industries Group Corporation, जिसने ये कॉन्ट्रैक्ट किया था pakistan की हैवी इंडस्ट्रीज़ टेक्सिला, जो इस टैंक्स के लिए काम करती है, उस इनका 200 रेडिएटर्स का कॉन्ट्रैक्ट था, तो 200 रेडिएटर्स दिए जाएंगे। लेकिन 200 रेडिएटर्स में से china की कंपनी सिर्फ 73 ही सप्लाई कर पाई अब तक, और बाकी इन्होंने बोला कि हमें और दो, तो china की कंपनी ने बोला भाई नहीं, नए रेडिएटर लगाने से उस टैंक का इंजन एकदम गर्म हो जाएगा और चल नहीं पाएंगे। तो pakistan की उस कंपनी ने बोला कि अभी कौन से चल रहे हैं। तो ये प्रॉब्लम आ रही थी। फिर उसके बाद बात की गई, बात बातचीत के बाद भी कुछ नहीं हुआ और रेडिएटर्स आए नहीं।
ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये तब से अब तक ऐसे ही फंसा पड़ा है। 110 टैंक जो सप्लाई हुए थे, बाकी जो 110 बचे थे उस पर अब pakistan ने अपना मूड चेंज कर लिया कि यार ये टैंक तो बिल्कुल बेकार है, हम दूसरे ले लेते हैं। china को बोला कि इसकी जगह हमें वी टी फोर टैंक दे दो। china ने अभी तक उस पर कोई जवाब नहीं दिया। टैंक बदलने की बात और नए टैंक देने की बात, पुराने टैंक के रेडिएटर्स नहीं मिल रहे, नए टैंक आए नहीं, तो ये 110 तो सवालिया निशान में है ही, 110 और जो नए चाहिए थे वो भी सवालिया निशान में आ गए। तो अब pakistan सोच रहा है कि ये इतने सारे टैंक खरीदे, इसका फ़ायदा क्या हुआ। वहाँ china, साथ में china जो है वो अपना मिलिट्री हार्डवेयर बेच तो देता है, लेकिन उसको ठीक करने की कैपेबिलिटी और उसके, उसके स्पेयर पार्ट्स नहीं देता है। स्पेयर पार्ट्स आपको china से ही लेने पड़ते हैं, उसको बनाने की टेक्निक आपके कंट्री में नहीं बनती या आपके कंट्री में होता नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम यहाँ है कि अगर china से आने बंद हुए तो आपके टैंक रुक गए, जो इस समय सिचुएशन है। china से आने बंद हुए स्पेयर पार्ट्स और आपके टैंक सारे के सारे बर्बाद हो गए। तो इसमें अब pakistan बोल रहा है भाई कैसे भी ये टैंक्स तो चले हमारे, और नए टैंक्स जो हमारे पास आ रहे हैं वो नए वाले दे दो, तो china उस पर जवाब ही नहीं दे रहा, चुप बैठा है, क्योंकि china भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी तो नहीं देना चाहेगा ना। तो china भी कोशिश में है कि अभी पुराना रद्दी माल जो है वो pakistan को बेच दो। pakistan तो वैसे ही उसे कोई नहीं दे रहा टैंक, और ना रशिया उसको टैंक दे रहा है, ना उसको अमेरिका टैंक दे रहा है, किसी से अच्छे रिश्ते नहीं, और उसको देगा कौन। तो china को लग रहा है कि एक मुर्गा फंसा हुआ है अपने हाथ में, ठीक है हम इसी को सब कुछ बेच देंगे।
खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको जी बात सबसे पहले हम बताते हैं, अ, Shahid Afridi साहब की। Shahid Afridi साहब को कौन नहीं जानता, आप सब उनको जानते हैं, हमारे यहाँ के बड़े मशहूर क्रिकेटर रहे हैं और एक ज़माने में उन्होंने अपना टीवी तोड़ दिया था क्योंकि उनकी बेटी बैठकर जो है वो, अ, टीवी सीरियल देख रही थी, मतलब, अ, इंडियन टीवी सीरियल देख रही थी और ये देखकर, अ, Shahid Afridi साहब को जो है वो बड़ा ही गुस्सा चढ़ा और उन्होंने जो है, अ, वो टीवी जो था वो उन्होंने शहीद कर दिया, टीवी को, मतलब तोड़ दिया टीवी को। और इसके अलावा Shahid Afridi साहब जो है उनके बारे में ये भी उन्होंने इंटरव्यू दिया था कि वो अपनी बेटियों को जो है वो बिल्कुल इजाज़त नहीं देंगे कि वो क्रिकेट खेलें या वो किसी किस्म के आउटडोर स्पोर्ट्स में हिस्सा लें। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैंने तो बहुत बार कहा है कि जी pakistan में एक तालिबानी सोच मौजूद है, एक तालिबानी मेंटालिटी pakistan में बहुत हद तक है और Shahid Afridi उसका चलता फिरता नमूना है। वैसे तो है वो नमूना। तो खैर हम आपको एक video दिखाते हैं Afridi साहब की।
No doubt Taliban आए हुए हैं इस वक्त और बड़े पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ आए हुए हैं। ये चीज़ हमें पहले नज़र नहीं आई और माशाल्लाह ये चीज़ें बड़ी ज़बरदस्त पॉजिटिविटी की तरफ चीज़ें नज़र आ रही हैं कि लेडीज़ को काम करने की इजाज़त, पॉलिटिक्स में बाकी जॉब्स की तरफ उनको मतलब इजाज़त है। एंड then cricket को सपोर्ट कर रहे हैं। क्रिकेट सीरीज़ हो जाती है लेकिन श्रीलंका में मेरे ख्याल में कोविड की सिचुएशन ठीक नहीं थी, इसकी वजह से सीरीज़ नहीं हुई। मैं समझता हूँ कि तालिबान क्रिकेट को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं।
जी, तो आपने देखा उन्होंने कहा जी तालिबान क्रिकेट को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और मेरे ख्याल है तालिबान हॉकी और क्रिकेट दोनों को ही पसंद करते होंगे, इसलिए कि हॉकी और क्रिकेट में हमने देखा है कि अब फिल्मों में हमने देखा है कि हॉकी के स्टिक से और क्रिकेट बैट से जो है मारने में बड़ी आसानी होती है ना, दे घुमा के। तो मुझे लगता है कि इसीलिए तालिबान को जो है ना वो क्रिकेट और हॉकी अफरीदी साहब कह रहे हैं तो मान लेते हैं जी बड़ा पसंद होगा, लेकिन वो लेडीज़ को काम करने देंगे, वो पढ़ाई करने देंगे, वो बाहर निकलने देंगे, ये सारी बातें थोड़ी सर थोड़ा ज़्यादा हो गया नहीं? मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ होने वाला है। और जिस तरह की बातें आप करते हैं, जिस तरह की स्टेटमेंट्स आपकी आती हैं, जब आप अपनी खुद की बेटियों को आ, कहते हैं कि जी मैं आ, उनको स्पोर्ट्स नहीं खेलने दूंगा, आउटडोर स्पोर्ट्स नहीं खेल सकती, आप उनका टीवी तोड़ देते हैं सिर्फ इस वजह से कि वो कोई इंडियन सीरियल देख रही थी, तो ड्रामा सीरियल यानी कोई देख रही थी, तो आ, उसके ऊपर तो मुझे यही लगता है कि आपको बहुत शदीद ज़रूरत है कि आप भी थोड़े से एजुकेट हो जाएं, तभी जाके आप अपनी बेटियों को भी शायद कोई एजुकेशन दे पाएंगे। खैर हम आगे बढ़ते हैं जी। ड्रामा सीरियल की बात हुई है तो मुझे याद आया कि वो एक आया करता है ड्रामा गोपी बहू, पहले भी आता था और आजकल फिर आ रहा है। मैंने इसका जो है ना वो जो पिछला सीजन में आया था वो भी देखा था मैंने और अभी भी देखा है, लेकिन गोपी बहू का ना पहले कुछ लिखना पढ़ना आता था और ना अब कुछ आता है। तो आ, लेकिन ये कि बस आ, काम सारे कर लेती हूँ घर के। तो आ, मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ ये जो कोई भी गोपी बहू बना रहा है तो थोड़ा सा गोपी बहू को लिखा पढ़ा भी नहीं, स्कूल भी भेज दें।